हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ किचन से रिलेटेड कुछ नई नई hacks. तो इस तरह से हम कोई भी सामान लेके आते हैं जो पैकेट में होता है तो उसको निकालने के बाद कई बार कुछ सामान पैकेट में ही बच जाता है। तो इसको फिर से सील करने के लिए आपने कई तरीके पहले भी देख रखे होंगे, आज मैं आपको एक तरीका और बताती हूँ। तो ये देखिए मैंने बेसन निकाल लिया और कुछ बेसन इसमें बच गया। तो अब ये मैं क्या करूँगी, इस तरह से इसको पहले दो तीन बार अच्छे से फोल्ड कर लेंगे, क्योंकि दो तीन बार करने के बाद जो है हमारी जो चीज़ होती है पैकेट में वो बाहर निकल के नहीं आती है जब हम उसको अच्छे से पहले दो तीन बार फोल्ड कर लेते हैं। फिर इस तरह की जो छोटी छोटी पिन होती है, हेयर पिन जिसको बोलते हैं, वो अक्सर हमारे पास पड़ी रहती हैं और हम यूज नहीं करते हैं, तो उनको आप ले सकते हैं। और इस तरह से उनको दोनों साइडों से इसके ऊपर, क्योंकि ये लंबी होती है, थोड़ी लंबी छोटी कई तरह की आती है, पर ये छोटे वाला साइज़ है, इससे भी लंबी आती है। तो इस तरह से हम दोनों साइड इनको लगा देंगे और लगाने के बाद देखिए ये अच्छे से पैक हो गया है और अब इसमें से बिल्कुल भी कोई भी चीज़ है वो बाहर नहीं निकलेगी। तो ये वाला तरीका आप ज़रूरत पड़ने पर ज़रूर आजमा के देखिए, आपको पसंद आएगा। अगला जो हैक है वो है हरी मिर्च को लेके। तो हरी मिर्च हम इन दिनों मोटी हरी मिर्च आती है तो अक्सर चटनी वगैरह बनाने के लिए या फ्राई करने के लिए लेके आते हैं सर्दियों में ये वाली मिर्ची। तो इनको हम कई दिनों तक कैसे संभाल के रख सकते हैं कि एकदम अच्छे से फ्रेश बनी रहे। तो इसके लिए सबसे पहले इनको धो के मैंने सारे के सारे जो डंठल है वो इनके निकाल दिए हैं। डंठल आपको ज़रूर निकालने हैं, नहीं तो ये ज़्यादा दिन तक फिर फ्रेश नहीं रहती है। इसके बाद क्या करना है कि हम नमकीन वगैरह लेके आते हैं जिनके ऊपर इस तरह का जो लोक होता है वो होता है। तो ये मैं जो होते हैं बैग नमकीन के वो कभी भी फेंकती नहीं हूँ और इनको अंदर से मैंने साफ़ कर लिया। इसको अच्छे से साफ़ करने के बाद इस तरह से आप इसके अंदर इस मिर्च को भर के रखिए और भरने के बाद सारी मिर्ची मैंने धो के सुखा ली थी और डंठल भी तोड़ लिए हैं। तो अब मैं इसमें डाल रही हूँ। डालने के बाद इसको फिर से अच्छे से ऐसे हिला के और पैक कर देंगे। और पैक करने से पहले इसके अंदर जो भी हवा है वो थोड़ा सा दबा के हम निकाल लेंगे और ये बड़ी आराम से और बड़ी आसानी से लॉक हो जाता है। देखिए बस इस तरह से आपको लॉक करना है और फिर आप इसको फ्रिज में रखिए, ना ये बाहर निकलते हैं। और काफ़ी दिनों तक, मैं तो कहूँगी कि महीने भर तक कि आप ज़्यादा यूज़ नहीं करते और मिर्ची ज़्यादा ले आए हैं तो इनको महीने भर मैंने रखी हुई है। काफ़ी दिनों तक ये चलती है और ऐसी की ऐसी फ्रेश बनी रहती है। एक आधी बार आप बीच में देख सकते हैं कि कोई मिर्ची बीच में कई बार क्या होता है कि दिखती नहीं है तो ख़राब चली जाती है। तो अगला जो है क्या है कि इस तरह से जो हमारी छलनी होती है वो कई बार छोटी होती है और वो पतीले में गिरती रहती है। दूध वगैरह जब हम छानते हैं उस टाइम तो हमारे पास कई बार ज़्यादा दूध होता है तो हम एक हाथ से इसको नहीं पकड़ सकते। तो इस तरह से अब हम इसके लिए क्या करें कि कोई भी आपके पास कड़छी, पलटा कुछ भी हो, उसको ऐसे रख ले। मैंने यहाँ पे पलटे को रख दिया और फिर उसके ऊपर आप अपनी छलनी को ऐसे इस तरीके से रख देंगे तो ये बिल्कुल भी नहीं गिरेगी। ये देखिए मैं इसको दबा के भी दिखा रही हूँ, हिला के भी, तो ये बिल्कुल भी नहीं गिरेगी। इसको जो है सपोर्ट यहाँ पे मिल चुका है। तो चलिए मैं आपको दूध छान के भी दिखा देती हूँ, क्योंकि अगर हमारी छलनी छोटी है और कोई हेल्प करने वाला भी नहीं है तो हमें फिर बड़ी दिक्कत होती है एक हाथ से काम करने में। तो ये देखिए आप इस तरह से इस हैक को ट्राई कीजिए और बड़ी आसानी से अपना काम कीजिए और बिना किसी हेल्प के आप इसको कर सकते हैं। तो आपको ये ट्रिक कैसी लगी? अगली जो ट्रिक है, हमने देखा है अक्सर जो लहसुन होता है, हमने कई तरीके आपने भी देखे होंगे छीलने के, पर आज मैं आपको दिखाती हूँ बड़ा ही एक आसान वाला तरीका। तो जब हम इसको ऐसे छीलते हैं तो कई बार ऊपर से नाखून में लग जाता है हमारे। तो सिर्फ आपको करना क्या है कि आपको उसको ऊपर जो हार्ड वाला एरिया होता है उसको हल्का सा चाकू से काट ले और उसके बाद बस फिर इसको एक बार बीच में से ऐसे थोड़ा सा घुमा दे प्रेस करके, तो इसके जो छिलका है वो अपने आप बीच में से टूट जाएगा और फिर उसको नीचे से पकड़ के खींच ले और फिर ऊपर से निकाल दें। तो बड़ी जल्दी आप लहसुन इस तरह से छील सकते हैं। आज मेरे पास लहसुन थोड़ा ही पड़ा था, पर मैं वैसे ज़्यादा यूज भी नहीं करती हूँ। तो ये देखिए मैं सिर्फ हाथ से भी इसको निकाल रही हूँ। इस तरह से आप थोड़ा सा इसको प्रेस कीजिए दो एक बार और फिर इसको नीचे से खींच के और ऊपर से निकाल दीजिए। तो इस तरह से आप बड़ी आसानी से लहसुन को छील सकते हैं बिना किसी झंझट के। अगला जो है क्या अक्सर हमारे घर में मैगी वगैरह बनती रहती है, तो सबसे पहले आप क्या करें, पानी को जब उबल जाए उसमें आप इस तरह से जो इसका मसाला होता है वो डालें। इसका कारण ये है कि जब मसाला आप पहले डाल देंगे तो वो अच्छे से पानी में मिक्स हो जाएगा और मिक्स होने के बाद जब हम इसके अंदर जो हमारी नूडल्स होती हैं वो डालेंगे तो वो भी काफ़ी अच्छे से फिर मिक्स हो जाएगी। कई नहीं तो अगर हम पहले नूडल्स डाल देते हैं ऊपर से मसाला डालते हैं तो वो कई बार अच्छे से मिक्स नहीं होता है। दूसरा इसमें आप नूडल्स को तोड़ के डालिए। इसका फ़ायदा ये है कि एक तो ये थोड़ी देखने में क्वांटिटी ज़्यादा लगेगी और दूसरा जब बच्चे खाते हैं तो उस टाइम क्या होता है कि वो जब हम तोड़ के नहीं डालते हैं तो अक्सर थोड़ा बहुत इसके अंदर जो पानी बच जाता है तो उसके छींटे अपने कपड़ों के ऊपर गिरा लेते हैं। ये देखिए कितनी अच्छी सी ये बन चुकी है और ये मैंने तोड़ के डाली है तो दिख ही रहा है आपको। तो ये वाला हैक आप ज़रूर ट्राई कीजिए।
आगे ये देखिए, हमारे पास इस तरह से कॉफ़ी की बोतल या कोई अचार वगैरह की जो बोतल होती है, उनके ऊपर ये जो रैपर लगा होता है, वो जब हम निकालते हैं तो सूखा होता है और निकलता नहीं है। बड़ी मुश्किल से फिर हम उसको खुरच खुरच के निकालते हैं। तो इसके लिए बस आपको कुछ नहीं करना है। यहाँ एक गीला कपड़ा थोड़ा सा मोटा ले लें और उसमें 10-15 मिनट के लिए इसको लपेट के बोतल को रख दें। लपेट के रखने से कपड़े को थोड़ा सा गीला ज़्यादा रखें और फिर आप देखिए कि इसके अंदर इसको जब इस कपड़े से ही हम रगड़ेंगे तो ये किस तरह से बड़ी आसानी से बिना मेहनत के ये छूट जाता है। और इस तरह से इसमें टाइम भी नहीं लगता है, बस आप कोई भी काम करते करते किचन का साथ में ये काम भी कर ले और बोतल हमारी एकदम से साफ़ हो जाती है। कई बार क्या होता है कि ऊपर से हम जो खुरच के जो इसका रैपर है वो निकाल देते हैं, पर नीचे की जो गोंद वगैरह होती है वो इस पर चिपकी रहती है और वो देखने में फिर अच्छी नहीं लगती। तो ये वाला तरीका आप ज़रूर आजमाएँ और आपको कैसा लगा ये भी कमेंट करके ज़रूर बताएँ। अच्छा लगा तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। और ये देखिए मैंने अब इसको धो के ऐसे से पोंछ लिया है और जो बोतल है वो एकदम से चमकने लगी है। तो आप अगर इनमें से कोई भी हैक यूज करते हैं और आपको अच्छा लगे तो आप मेरे को कमेंट करके ज़रूर बताना। और इसके बाद जो आगे का है कि वो हम दिखाती हूँ कि जो टूथपेस्ट होती है इस तरह से हमारे पास ख़त्म हो जाती है तो हम इनको फेंक देते हैं। तो आपको करना क्या है कि एक आधी इस तरह की जो खाली बोतल है वो टूथपेस्ट की वो अपने पास ज़रूर रखिए, क्योंकि कई बार अचानक से हमें कहीं जाना पड़ जाता है और फिर हम फुल जो हमारी टूथपेस्ट होती है वो तो बड़ी होती है लेके नहीं जा सकते, और कई बार छोटी वाली हमारे पास अवेलेबल नहीं होती है या इतना टाइम नहीं होता है कि हम जाके ले आए कहीं से दुकान वगैरह से। तो ये मेरे पास खाली बोतल एक टूथ पेस्ट की है और इसमें मैं देखिए आपको दूसरी बोतल से कैसे भरते हैं वो दिखाती हूँ। तो इस तरह से मैंने जो खाली बोतल थी उसको थोड़ा सा बीच में प्रेस करके और फुला लिया है और अब इसको दूसरे वाले को इसके ऊपर रख के इस तरह से एकदम ऊपर रखेंगे इसके जो है कैप निकाल के, और फिर ऊपर से जो जिसमें टूथपेस्ट है उसको प्रेस करेंगे और प्रेस करेंगे तो वो जो खाली बोतल है उसमें चली जाएगी। ये देखिए काफ़ी सारी जो पेस्ट है वो इसमें नीचे वाली खाली बोतल में चली गई। जितनी आपको ज़रूरत हो उतनी निकाल लें और फिर कैप लगा के इस तरह से फोल्ड करके आप अपनी किट वगैरह में इसको डाल लें। तो ये आइडिया आपको कैसे लगे?